नमस्कार, स्वागत करती हूँ मैं gupshup hojaye podcast में। और ये आज मेरी पहली वीडियो है तो आशा करती हूँ, होप करती हूँ कि आपको ये मेरा वीडियो पसंद आएगा। यहाँ पे मैं कुछ अपनी मन की बातें, आपकी मन की बातें या नॉर्मली ये सबके मन में ये सब बातें चलती रहती हैं, यही सब बातें मैं डिस्कस करूँगी आपके साथ में। कुछ चिट चैट करूँगी, कुछ आपकी बातें सुनूँगी, कुछ अपनी बातें बोलूँगी। तो होप करती हूँ, आशा करती हूँ कि आपको मेरी बातें पसंद आएँगी या फिर मैं जो कहूँगी शायद वो समझ पाएँ आप बातें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की पॉडकास्ट। तो आज का जो मेरा टॉपिक है जो मैं लेके आई हूँ, मैं भी चाहे बहुत सारे ऐसे मेरे दोस्त होंगे या लोग होंगे, बड़े होंगे या मेरी उम्र के लोग होंगे, जो ये इस फेस में गुज़र रहे होंगे कि अब ना कुछ फ़र्क नहीं पड़ता कि कौन अपनी ज़िंदगी में क्या कर रहा है। हम ऐसे फेज़ की, ऐसे life ke phase में होते हैं इस वक्त कि कभी हमें मन ही नहीं करता कि हमें जानने की इच्छा भी नहीं होती कि कौन अपनी life में क्या कर रहा है। जैसे वैसे तो हम लोग वैसे भी आजकल कहाँ किसी से बातें कर पाते हैं, सोशल मीडिया के थ्रू ही हम लोग एक दूसरे को जान पाते हैं, लेकिन फिर भी हम कितना सारा अपना टाइम देते हैं एक दूसरे को स्टॉक करने में, चाहे वो कोई रिलेटिव हो, चाहे हमारा कोई कज़न हो, चाहे कोई हमारा एक्स हो, कोई हमारा फ्रेंड हो, पुराना फ्रेंड हो जिससे हमारी बात नहीं होती, हम सबको स्टॉक करते रहते हैं कि आखिर वो अपनी ज़िंदगी में क्या कर रहा है, कहाँ जा रहा है, कहाँ घूम रहा है, क्या खा रहा है, क्या पी रहा है, या उसके आजकल life में क्या चल रहा है। मोस्टली अपना जो टाइम होता है इन सब चीज़ों में बिता देते हैं जी जानने में। और एक्चुअली कभी कभी ये इच्छाएँ एक एज तक होती हैं कि देखें तो लोग कर क्या रहे हैं अपनी life में, लेकिन धीरे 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 आप थोड़ा सा मेच्योर होने लगते हैं, लगते हैं ये सब चीज़ें फालतू हैं, हमें खुद पे फोकस करना चाहिए कि हमें अपनी life में क्या चाहिए, हम अपनी life से क्या चाहते हैं, हमें अपने life पे ध्यान देना चाहिए। अगर हमारी किसी को देख के कुछ इच्छा हो रही है कि अच्छा ये इंसान यहाँ जा रहा है, ये कर रहा है, मुझे भी ऐसे करना है, तो आप वो करिए बजाय दूसरों को स्टॉक करने के। तो ऐसा phase आता है कि कभी-कभी हम ना दूसरों से दूर होते चले जाते हैं। तो इस तरह से लगातार किसी को भी स्टॉक करने से होने क्या लगता है कि हम खुद भी थोड़ा सा डिप्रेशन में जाने लगते हैं कि अच्छा ये अपनी life में ऐसा कर रहा है, वैसा कर रहा है, हम अपनी life में ये चीज़ नहीं कर पा रहे हैं। ये चीज़ बहुत गलत भी है क्योंकि उनकी life हमें अफेक्ट कर रही है, हमें डिप्रेशन में डाल रही है, तो ये चीज़ कम करें। और ऐसा नहीं होता कि आप चाह चाहते नहीं ये कम करना, होता है, लेकिन जब धीरे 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 एक एज आती है ना, तो उसके बाद आपका खुद का भी इच्छाएँ कम हो जाती है कि हम किसी की life में झाँकें या इंटरफेयर करें। वैसे तो इंटरफेयर मुझे नहीं लगता आज के ज़माने में कोई करता भी है, मैं तो नहीं करती किसी की life में बिल्कुल भी इंटरफेयर। मेरा हिसाब ये है कि भाई जियो और जीने दो, स्टॉक कम करें लोगों को, अपनी life पे फोकस ज़्यादा करें। और वैसे भी हो सकता है कि अभी शायद ना आए, लेकिन कुछ महीनों में आपको धीरे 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 महसूस होगा कि ये चीज़ें फालतू हैं, किसी को स्टॉक करना और अपना टाइम बिताना इन चीज़ों में कि कोई अपनी life में हाँ थोड़ा आप गए, आपने थोड़ा बहुत देखा, ठीक है, वो तब तक जब तक वो आपको अफेक्ट नहीं कर रही, जब तक आप केवल एक मस्ती और मज़े के लिए लोगों को स्टॉक कर रहे हो तब तो ठीक है, लेकिन जहाँ आपकी life को ये अफेक्ट कर रहा है वहाँ से आपको दूरी बना लेनी चाहिए। दूरी स्टॉकिंग से बनानी चाहिए, लोगों से नहीं। अगर आप इस तरह से, अगर आप लोगों से दूरी बनाओगे ना तो भी आपके लिए बहुत गलत होगा। तो आप लोगों की ज़िंदगी में झांकने के बजाय अपनी ज़िंदगी पे ज़्यादा फोकस करिए तो ज़्यादा अच्छा होगा आपके लिए। और ऐसा नहीं है, मैं भी बहुत पहले, मैं पहले वैसे भी किसी को स्टॉक नहीं करती हूँ, मेरी इच्छा होती भी नहीं किसी को स्टॉक करने की, लेकिन फिर भी मैं कभी भी सबको देखा करती थी कौन अपनी life में क्या कर रहा है। तो होता क्या ऐसे ना, मैं हमारा कितना सारा ज़्यादा टाइम कंज्यूम हो जाता है इन्हीं चीज़ों में। हम खुद क्रिएटिव हैं, खुद बहुत कुछ कर सकते हैं अपनी life में, लेकिन हम कर नहीं पाते क्योंकि हमको दूसरी life में जानने की इच्छा है कि हमें वो अपनी life में कर, इंसान कर क्या रहा है। तो इससे अच्छा होगा कि अपनी life पे फोकस करें और धीरे धीरे ना, बहुत लोग मोस्टली जो मेरे फ्रेंड मुझे सुन रहे होंगे वो मुझसे रिलेट कर पाएंगे कि हाँ, हम भी इस phase की life में कि हमें घंटा फ़र्क नहीं पड़ता कि कोई अपनी life में इस वक्त क्या कर रहा है, कहाँ जा रहा है, क्या खा रहा है, क्या पहन रहा है, क्या कर रहा है अपनी life में, नहीं जानने की इच्छा होती। इससे क्या होता है ना, आप थोड़ा शांति में रहते हो, आपका जो माइंड है वो थोड़ा पीस में रहता है, आप अच्छा कर पाते हो, कुछ इनोवेटिव कर पाते हो, कुछ क्रिएटिव कर पाते हो अपनी life में भी। हो सकता है कि आप उनसे कम ही हो, लेकिन कम से कम आप खुश तो रहोगे, अपने दिमाग को शांति तो दे पाओगे। तो ये बहुत ज़रूरी है कि हम अगर कोई स्टॉकिंग आपको आपके life को अफेक्ट कर रही है तो वो आप कम करें। सोशल मीडिया होता है ना, आप ये ना समझे जो इंसान हमें दिखा रहा है वो ऐसा सच में ही है, नहीं, आप जानते ही नहीं हो कि उसके पीछे उसकी life में क्या चल रहा है। उसने अपनी सब अच्छी अच्छी चीज़ें आपके सामने रखी हैं, उसके life में क्या परेशानियाँ, क्या दिक्कत है, क्या वो दुखी है, क्या वो सिर्फ एक दिखावे के लिए एक सोशल मीडिया पे कुछ चीज़ें कर रहा है, ये सब होता है। इंसान होता कुछ है और दिखाता कुछ और है। अंदर से शायद दुखी भी हो लेकिन आपको ऐसा दिखाएगा कि वो बहुत खुश है अपनी life में। उसको वो सब सारी जो चीज़ें वो अच्छी अच्छी ही डालेगा सोशल मीडिया पे, अपने दुख को, अपने परेशानियों को, अपनी दिक्कत को नहीं दिखाएगा वो अपने सोशल मीडिया पे। क्यों? क्योंकि वो उसे पसंद नहीं है। और आप ये सोचते हो कि वाह इसकी life तो बहुत अच्छी चल रही है, कोई तकलीफ़ नहीं, कोई परेशानी नहीं, कोई दिक्कत ही नहीं, ऐसा नहीं होता। और यहाँ तक कि लोग झूठ भी दिखाते हैं अपनी life को। सोशल मीडिया पे जो फ़ोटोज़ पड़ती हैं, कुछ भी होता है, मैं यहाँ गया, मैं मैंने ये खाया, मैंने ये पहना, क्या पता कि उसको वो जो चीज़ें मिली हो, कितनी दिक्कत और कितनी परेशानी के बाद मिली हो, लेकिन वो दिखा ऐसा रहा है कि जैसे उसने जो पैदा ही इसी चीज़ में हुआ हो। तो नहीं, आप इन सब चीज़ों पर भरोसा मत भरोसा मत किया करिए। तो सोशल मीडिया जितनी अच्छी चीज़ है, उतनी ख़राब भी है। तो लोग कहते हैं ना, बड़े बूढ़े कहते हैं ना, हर चीज़ लिमिट में ही अच्छी होती है। लिमिट से ज़्यादा हर चीज़ ख़राब होती है। चाहे वो चा, चाहे वो चाय हो, चाहे वो चीनी हो, चाहे वो कुछ भी हो, हर चीज़ लिमिट में ही अच्छी होती है। तो आप उतना ही लोगों के बारे में जानिए जितना आपको आपकी life को अफेक्ट ना करता हो, जितने आप सिर्फ़ मज़े के लिए कर रहे हो, ना कि वो उस चीज़ को अपनी life में इतना ज़्यादा घुसेड़ लो या डिप्रेस हो जाओ कि आपके लिए वो दिक्कत हो जाए। तो इसी बात पे मैं आज का podcast यहीं ख़त्म करती हूँ। होप करती हूँ, आशा करती हूँ कि आपको मेरा ये podcast पसंद आया होगा और मैं ऐसे ही नए नए podcast लाती रहूँगी। तो मैं चाहूँगी कि अगर आपको ये podcast पसंद आया तो प्लीज़ मेरी podcast को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much.